पंजाब से हैं प्रदीब कौर स्वागत है आपका जी नमस्कार जी बात हो रही है प्रदीब जी बताईए प्रदीब कितनी है प्रदीब साफ आयू आपकी उमर कितनी है परवा नहीं करो जी देखो एक तो यह करो कि वेस्टन टॉयलेट यूज करो और देखो आप पंजाबी पतर लग रहे हो मैंनो और कोई वजन वजन नहीं उठाना और तुसी कोई डांस भी नहीं करना कुछ दिन तक वो पंजाबी डांस जो होता ना वो बहुत जटके लेता ह तो एक तो यह एतियात करें वजन नहीं उठाएं और वेस्टन टॉयलेट यूज करें और एक आता है गौन सियाह यानि काला गौन इसको हम लोग बोलते हैं असली ले लीजे बस और सौ गिराम काफी होना चाहिए रोगी के रोग के लिए आदा गिराम अगर असली मिल गया तो अदा गिराम नाश्ते के बाद अदा गिराम शाम को खाने के बाद खाया करें पानी से या थोड़े पतले दूस से यानि बगर चरबी के दूस से खाएं तो बहुत अच्छा थोड़ा सबर करना इस रोग के लिए ये अच्छा इलाज वाना जाता है और सो गिराम भी आ आपको फाइदा होना मुम्किन है। पड़ना है किसी पाउडर में, तो क्या आउले को भी उसमें, अल्मन में, चेल में भूनना पड़ेगा। ठीक है, और कोई सवाल भी है आपका? नहीं या और कुछ नहीं है यह एक डावत है मैंने का हरर जैसे भूनते है या बहेडा भूनते है तो आउले को भूने की जर्वत है कि नहीं दूछरे और प्रोडक्स में डालने के लिए है हाँ सिर्फ देखिए तीन नाम है आमले को भूने की जरूत नहीं है तीन नाम है हरर बहेडा और हरर काबली यह एक ही फल होता है कच्ची कहरी होती है कच्चा फल गिर जाता तो छोटी हर बहेडा जो उसमें अंदर गुठली पड़ जाती है उसे बहेडा कहते है और उसकी मुक्ता मदबूत हो जाती है तो उसे हर अड़ काबली कहते है यह तीरों एक ही फल है तो यह जहां भी इस्तमाल हों उनको इसमें कमसकम यह अरंडी के तेल में जिसे कैस्टॉल आइल कहते है या बदाम के तेल में या फिर भी अगर कुछ भी नहीं हो तो फिर किसी भी तेल میں भून लें लेकिर इन तेलों में भून कर इसके नतीजे बहुत अच्छे ये बहुत कीमती और फाइदे बन्द चीज है उन लोगों के लिए जो इसे भून कर इस्तमाल करते और ये अगर भूने नहीं जाए तो ये आँटों में अलसर तक कर देती है और पूरी जिंदगी अ आँटों के अलसर कहते हैं आँटों के छाले आँटों के जखम तो ये उसमें मुपतला कर देती है खुदारा आप इसको भून कर इस्तमाल करें और फाइदा उठाया जी अगली कॉलर है सिमरंग जी स्वागत है आपका नमस्ते मैं नमस्कार नमस्ते डाश साब वेलकम सिम अरफा जी फिएख म sizi जो जो होता है कि मैं जो क्या होता है मैं इसको बंद कर दू है और और ऑस मेरी इस्तिम गर गही में और मेरी जो प्राबलम थी अब वो चात पांच महीने मेरी खत्व हो चुकी है और गोंद मोरिंगा जे इस्तमाल करते हैं तक क्या मैं अजीवन इस गोंद मोरिंगा परीज कर सकती हूं कि मैं मेरी ग्लो ऐसे ही बनी रहे और जाश्ट राव एक सवाल और था मेरी देवरान है उनका मुझ पूरा तरह से खूल कर दी है ठीक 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 देखिए मैं समझ गया था कि वो गुटका खाने वालों का ही मुझ थोड़ा सा कुलता है वो गुटका मुझ में रखके जो यह चुबाते रहते रहते ना तो वो यहीं फिक्स हो जाता है अब उसको जब मुझ खोलने की जरुद पड़ती तो इतना स खुलता है यह भी ठीक हो सकते है आप उन्हें अलसी भूनें तीच चार सो गिराम अलसी भून लें और यह गौन मौरिंगा सफेद उसमें एक चुटकी मिला है एक चमच में इसके पाउडर में और रोज आना एक बार या दो बार दिया करें वक्त लगेगा फिर गुटका दुबारा निकाएनी तो कोई जिम्मेदारी नहीं है उनको भी फाइदा होना मुम्किन है और आपकी जो प्रेम है ना प्रेम भावना खास तोर पर इनके लिए और वो बहुत कीमती है आपका जो सीधा पन आपका भोला पन और आपका विश्वास भगवान में यह आपको बहुत जल्दी फाइदा करता है हम चाहते हैं कि ऐसा विश्वास सब में हो और सब लोग इसका युनानी दवाओं का इस्तमाल करें आप कभी कभी तो ले सकते हैं एक दिन छोड़ के लिया करें अब आपके चेहरे पर पूरी गलो आ गई इससे गॉन वारिंगा से तो आप कभी कभी लिया करें दीए हमेशा वैसे तो यह नुकसार नहीं देता लेकिन क्यों इतना खर्चा किया और वो सोड़ा भी आप कभी कभी इस्तमाल किया करें अब आप पूरी तरह अच्छी हो चुकी है मेरी तरह से बहुत-बहुत मुबारक लेकिन वादा करें आप लोगो की सेवा करती रही आप बहुत ज्यादा पूरे गाओं की सेवा करती है यह मुझे पता चल चुका है जी महराश्यों से हैं तौपिक जी स्वागत है आपका हालो हालो हाँ जी सर अपना सवाल कर लीजिए मेरे राइट सेड में कोई भोरे के पास जो रखत बहुता है न वो नलीका वो चीतव बहुता लगता है बीमार जैजा लगता है राइट साथ पर के बोरे के पास और कोई चाव रहे हैं मतलब डशता है राइट्साइड के रख्ते मेरे निकार दशता है बैंते के रख्ते में के से वह यहां बाईट्रwater देशी में अश्छा देशिलक्टे में लिक्ते और ओने थाल्दॏ राइट्साइड मल्ड़ का वार टती इस vari खुजाती है आपको आइब्रो के पास ये दिक्कत है आइब्रो जहां पर आपके ये भोएं है वहाँ पर प्रॉब्लम है ये हाँ हाँ भोडे के पास आइब्रो के उपर इनको दिक्कत परिशानी है दर्द होता है और के तकलीफ हो रही है आपको महाँ पर खुजली भी होती है है कुजा भी है का लॉपर ची का सिर्काद ले के लौजी का सिर्काद दो या तीन च्मज एक गिलास पानी में डाले और एक चुट्की में सोडा जितना खाने का सोडा जो हमारे किचन में होता है मम्मी से पूछना है गर में जो भी जिम्मेदर है वो मिलाकर रात को दो आग एक खुराग क्या करें आपकी परिशानी ठीक होना मुप्टीन है जीवन मिश्रा जी आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार सर हकीम जी को नमस्कार जैहीं वेलकम सर. दो तीन दो जैसे दियें तो उसके आँच शिपकने लगाया राज को. जिसका लाल रहता था. उससे ये पूछना है कि कोई आगे देते रहें कितने दिन तक एक सफ़ा बोले ते कोई दिकर्ट तो लिखताईगी. और दूसरे के ओगाच गाच ती थी उसको भी दे रहा हूं. उसको भी एक सफ़ा जो है देने के लिए बोले थे. और अपने मैडम के लिए मैंने बोला था कि उनको जो है स्किर के पीछे जो है नस में जो है दर्द रहता है. ये सब कुरकुराट रहती है. वो वैसे तो जो है गौंसिया लेगी रही है तो उन्होंने खस खसा बताये थे मेरे उको कि दूद में पीछ करके देने के लिए तो तो खस खस दे रहा हूं तो उससे ये दर्द में तो राहत मिली आज साथ आश रोज हो गए मगर पेट कब जो होने लगा है उसके लेकिन जब खुलके नहीं आती है ठीक है अधी बच्चों को तो अभी रोक दीजे जो मुंडी बूटी देते अच्छा ये धीर धीर असर करती है आँक में गीत बनने लगे तो अच्छी बात है ये बुरी बात नहीं है अपने डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं ये जो वाइरल होत पांच-छे साल तक नहीं होती ऐसा हमारा तजर्बा अगर आपने पांच-छे दिन दिया है लेकिन दीरे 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 धीरे खतम होती जाएंगी खुराक डोध उनके पहुँच चुका है और अब आप बेफिकर हो जाईए और जो इलाज करना चाहें करें लेकिन ये रोग अब ये मुद्दतों तक उनको परिशार नहीं करेंगे और मैडम को भी फायदा शुरू हो गया ये और खुशी की बात है अगर कब्ज होता है तो एक चमच धनिया के साथ दिया करिए मैडम को धनिया और मैथी का पॉडर बना लीजे जिसमें मैथी पचास गिराम हो धनिय सो गिराम इसका पॉडर एक चमच उनको खिलाए और ये पिला दे तो उनकी ये परिशानी भी ठीक होना मुम्किन है और क्या सवाल थे हकीम साथ चलिए अगले कॉलर है पंजाब से वागत है आपका जी नमस्कार आपका नाम क्या है आप थोड़ा तेज अवाज में बात की हां जी हखी exactly आपका जी हगी मैंडम मारे दोग साल है नोट चामीख भी ए जी सर तो ऑल गोलेख स्वाल को बोली आप सवाल को बोल ये ये परले स्वाल को बोले भी डम का जी दखील का जोग निगीशन का जी गर्टोवी विसका अंगी जड़ोगी जड़ोगी जगकार बीपी है, शुगर है, जिनको पैरों में दर्द है राद को उसको प्रेरी आजाती है क्या आती राद को? सोते बर्त में मुझ को आजाता है सोते रोड सर सोते बर्त में मुझ को राद को मुझ को आजाता है, प्रेरी आजाती है हम लोग समझ ने पार है आपकी आवाज साफ नहीं आ रही भाई अच्छा आपको मेरी आवाज मिल पारी है सर मैं धर से बोलती हूँ आप बताईए जिनको पैरों में दर्द है उनको बीपी है शुगर है नसो में खिचाव है और रात को मिर्गी के दौरे आते हैं नहीं नहीं कुछ नहीं है जी नसो में खिचाव हूँ ठीक है और कोई सवाल और एक दुस्रा स्वाल है कि लगतेश नुमर्ट सिताफ साल है हाँ कि उसको बीपी शुगर रशा है ठीक है सिगनल की पापना जी जी बीपी शुगर दर्द नसो में खिचाव अगर दिखिए बीपी शुगर शाद दो लोगों को है आपको तो बीपी शुगर का इलाज लेते रहें दवा न छोड़े जो भी आप लेते हैं और कलाउंची का सिरका दो चमच पानी में डाले और एक चुटकी उसमें खाने का सोड़ा मिलाएं और दिन में दो बार खाने के बाद पिएं और अपरी सारी ओशद्धी लेते रहें जो डॉक्टर देता है और ये लेना शुरू कर दें तो धीरे धीरे सारी चीज़े कंट्रॉल होना मुम्किन है और जिनको नसों में दर्द कमर में दर्द या पैरों में खिचाओ या कहीं भी दर्द है तो गौन सियाह नाम का एक काला गौन आता है जिसका असली लेना बहुत जरूरी है इसको आप असली लें और इसका पाउडर बना लें ये एक रॉ मैटेरियल यानि कच्छी गौन है एक जो नकली बहुत मिलता है सौ गिराम खरीद लें काफी होना चाहिए एक रोबी के इलाज के लिए ये पंद्रह सोला रुपे रोज का इलाज है आदा गिराम सुबह खिलाएं आदा गिराम शाम को खाने के बाद और नाशते के बाद तोड़ा सवर करें धीरे धीरे धीर का प्रियोग जरूर करें और ज्यादा महनत ना करें तो फायदा होना मुम्किन है